नमस्कार दोस्तों, मैं जी भी आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे self defence law in India, यानी सेल्फ डिफेंस के कानूनों के बारे में जो इंडिया में है। तो सेल्फ डिफेंस मतलब आत्मरक्षा। तो सेल्फ डिफेंस क्या होता है पहले ये जान लेते हैं। तो self defence means, self defence मतलब अपने शरीर एवं प्रॉपर्टी के लिए फाइट करना, यानी आपके शरीर पे कोई हमला करता है या आपकी प्रॉपर्टी पे हमला करता है तो उसके लिए फाइट करना। आप सेल्फ डिफेंस में किसी की जान भी ले सकते हैं और यह मर्डर नहीं कहलाएगा, बल्कि यह सेल्फ डिफेंस कहलाएगा। इसमें आपको कोई सज़ा नहीं मिलेगी। इंडियन पिनल कोड के अनुसार सेक्शन 96 से लेकर के 106 यानी 106 तक सभी सेक्शन में सेल्फ डिफेंस का हक दिया गया है सभी भारतीय नागरिकों को। चलिए अब कुछ सिचुएशंस के बारे में बात कर लेते हैं। सिचुएशंस वन, लूट, रात में घर में घुसना, आग लगाना, चोरी करना आदि स्थिति में अगर जान का खतरा हो तो हमला करने वाले को जान से मार देना मर्डर नहीं कहलाता है, बल्कि सेल्फ डिफेंस कहलाता है। ओके, सिचुएशंस दो, महिला को अगर महिला को एहसास होता है कि कोई उस पर हमला या रेप करने वाला है तो वह आत्मरक्षा के लिए उस इंसान की जान तक ले सकता है। ये सेल्फ डिफेंस कहलाएगा, मर्डर नहीं कहलाएगा, इसमें कोई सज़ा नहीं दी जाएगी। सिचुएशन तीन, महिला रेप की कोशिश के दौरान किसी व्यक्ति को घायल कर देती है और उस घायल व्यक्ति का अगर जान चला जाता है तो उस सिचुएशन में महिला को कोई सज़ा नहीं होगा, सेल्फ डिफेंस कहलाएगा। सिचुएशन फोर, किडनैप होने पर अपनी जान बचाने के लिए किडनैपर या किडनैपर के अन्य साथियों पर हमला करके अगर उनका जान भी चला जाता है तो वह सेल्फ डिफेंस कहलाता है, मर्डर नहीं कहलाता है, इसमें आपको कोई सज़ा नहीं दी जाएगी। सिचुएशन फाइव, किसी महिला के ऊपर कोई अगर सिचुएशन फाइव, किसी महिला के ऊपर कोई अगर एसिड अटैक करता है तो वह महिला अपने बचाव में या फिर कोई दूसरा व्यक्ति उस महिला के बचाव में उस हमलावर को जान से मार देता है तो यह सेल्फ डिफेंस कहलाता है, ना कि मर्डर। तो फ्रेंड्स, ये कुछ सिचुएशन थे जो सेल्फ डिफेंस के अंदर आते थे, और भी सिचुएशन हो सकते हैं। अब हम कुछ इम्पोर्टेंट नोट, इम्पोर्टेंट बा, इम्पोर्टेंट बातों के बारे में जान लेते हैं कि अगर आपके घर में कोई चोर घुसता है और उस चोर के पास कोई हथियार नहीं है, चाकू है, तो आप उसको डायरेक्ट गोली नहीं मार सकते हैं। आपको सेल्फ डिफेंस में चाकू से या डंडे से हमला करना पड़ेगा।
एग्जाम्पल और लेते हैं। अगर आप पे कोई व्यक्ति डंडे से प्रहार करता है या मारता है आपको, तो आप डायरेक्ट उसे गोली नहीं मार सकते हैं, आपको भी डंडे से ही प्रहार करना पड़ेगा। क्योंकि इसमें क्या है कि जितना दूसरा व्यक्ति आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है उतना ही आप भी उसे कर सकते हैं सेल्फ डिफेंस में। ऐसा नहीं कि अगर कोई डंडे से प्रहार कर रहा है या कोई निहत्था है, कुछ नहीं है, लेकिन आप उसे शूट कर देते हैं गोली से, तो ये सेल्फ डिफेंस नहीं होगा, इसे सेल्फ डिफेंस नहीं माना जाएगा। अगर आप गोली तभी चला सकते हैं जब दूसरे के हाथ में भी बंदूक हो, तभी आप गोली चला सकते हैं। यानी अगर कोई आप पे डंडे से हमला कर रहा है तो आप भी डंडे से करें, अगर आप पे कोई चाकू से कर रहा है तो आप भी चाकू से करें। इस तरह का कानून है, पता नहीं किस तरह का कानून है, लेकिन है भाई, है कानून तो है। यानी कानून ये कहता है कि अगर आपके घर में कोई चोर घुस जाए और वो आप पे जानलेवा हमला करे, अगर आपके पास पिस्टल है तो आप उसका पिस्टल का यूज़ नहीं कर सकते हैं, बल्कि आप भी उस पर जानलेवा हमला करें, ये कानून है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको इंपॉर्टेंट नोट समझ में आया होगा कि अगर कोई व्यक्ति आप पर हमला करता है, जिस रूप से जितना क्षति पहुंचाना चाहता है, तो आप भी उतना ही क्षति उसे पहुंचाएं, ना कि उसका मर्डर कर दें डायरेक्ट। अगर आप पे मर्डर करने का हमला करता है, मर्डर करने की कोशिश करता है, तो आप भी मर्डर करें। अरे मर्डर तो कब तब करेंगे ना जब बचेंगे। ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो प्लीज़ मुझे comment में ज़रूर बताएं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। धन्यवाद।